EPFO की Higher Pension की calculation कैसे होगी, इसके बारे में क्लैरिटी हर कोई जानना चाहता है और EPFO भी कोशिश कर रहा है कि वो अपनी तरफ से जितनी हो सके वो क्लैरिटी प्रोवाइड कर सके। और इसी के रिलेशन में उन्होंने एक FAQ यानी कि फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस का डॉक्यूमेंट भी अपलोड किया अपनी साइट में, जिसके अंदर उन्होंने Pension की कंप्यूटेशन कैसे होगी उसके ऊपर थोड़ी सी लाइट डालने की कोशिश करी है। क्या लिखा है उस FAQ document के अंदर, कैसे हम उसको आसान भाषा में समझ सकते हैं, और इसी के साथ कुछ और इंपॉर्टेंट अपडेट आपके साथ शेयर करूंगा इस वीडियो में। मेरा नाम है अमित, आप देख रहे हैं Paisa Matters। लेकिन अगर आप पहली बार आए हैं इस चैनल पे तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स को लेके जो कि कुछ लास्ट महीनों में आए हैं और जो आपके लिए जानना ज़रूरी है। सबसे पहले तो जो लेटेस्ट अपडेट हमारे पास आया है वो ये है कि EPFO ने एम्प्लॉयर्स को जो आपने जॉइंट एप्लीकेशन सबमिट की है उसको वेरीफाई करने का टाइम तीन महीने बढ़ा दिया है। यानी कि जो टाइमलाइन पहले हमारे पास सितंबर में एंड हो रही थी वो अब बढ़ा के इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस तक कर दिया है। और ये एक बैड न्यूज़ है। बैड न्यूज़ इसलिए कि ये केस लास्ट नवंबर से चलता आ रहा है। पहले इस साल जो एप्लीकेशन अप्लाई करने वाला डेट थी उसको एक लॉन्च करने में इनको टाइम लगा, उस पोर्टल को लॉन्च करने में टाइम लगा। फिर उसके बाद जिस डेट तक आप अप्लाई कर सकते हैं उस डेट में कई बार रिवीजन्स आई, और उसके बाद अब जब एम्प्लॉयर को इनको वेरीफाई करना है तो उसमें भी हमारे पास जो है काफ़ी डिले हो रहा है। और इस डिले के कारण जिन लोगों की Pension ऑलरेडी ड्यू है या फिर जो लोग कम Pension ले रहे हैं उनको बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। और इसके साथ एक और प्रॉब्लम आने वाली है कि जो लोग जिनको अपना अमाउंट सबमिट कराना है वो अमाउंट अभी तक जैसे डिमांड लेटर आ रहे हैं, मैं आपके सामने स्क्रीन पे शेयर कर रहा हूँ कुछ एग्जांपल के लिए। जैसे एक सज्जन के पास डिमांड लेटर आया कि उनको अगस्त तक अगर पैसा देना है तो इतना पैसा देना है, इतना उसके ऊपर इंटरेस्ट लगेगा, सितंबर तक इतना लगेगा, अक्टूबर तक इतना लगेगा। अगर ये पैसा जब लोगों के पास दिसंबर और जनवरी में देने के लिए ऑप्शन आएगी तो इंटरेस्ट उनको काफ़ी ज़्यादा देना पड़ेगा और इसी के कारण से उनका आउटगो जो है वो ज़्यादा होने वाला है। ऐसे डिमांड लेटर्स काफ़ी लोगों के पास आए हैं जो लोगों ने मेरे Telegram Channel जिसका नाम है Every Paisa Matters कम्युनिटी वहाँ पे खुद शेयर किए हैं। और इसके कारण जैसा मैंने आपको बताया कि जितना डिले होगा एम्प्लॉयर के द्वारा अप्रूव करने में उतना डिले होगा EPFO को अप्रूव करके नया पीपीओ ऑर्डर जारी करने में, और उतने ही डिले से आपको Pension मिलेगी। अब एक बात तो यहाँ पे अच्छी है जो मैंने पहले कवर करी थी कि EPFO के जब भी आपको अमाउंट मिलेगा उसके साथ में अरियर्स ज़रूर मिल जाएंगे। इसको मैंने अपने एक पिछले वीडियो में भी कवर किया था, लेकिन वहाँ पे अरियर के साथ में आपको साथ में इसके ऊपर इंटरेस्ट नहीं मिलेगा, यानी कि जो भी आपका अमाउंट डिले आपको मिल रहा है उसके ऊपर कोई इंटरेस्ट का प्रोविजन नहीं है। इसको भी हमने पहले वीडियो में कवर किया था। यानी कि डिले करना आपके हित में नहीं है, EPFO के हित में है, क्योंकि जितना इंटरेस्ट EPFO देती है अपने पैसे के ऊपर या जो भी अमाउंट हमारा उनके पास होता है उतना इंटरेस्ट हम मार्केट में बिना कोई रिस्क लिए जनरेट नहीं कर पाते हैं। तो ये एक थोड़ी सी न्यूज़ है जो कि I would not say is a good news for people and मैं होप करता हूँ, प्रे करता हूँ कि इसके बाद डेडलाइन एक्सटेंड ना हो, क्योंकि करीबन पाँच लाख एप्लीकेशंस हैं जो अभी तक प्रोसेस नहीं हुई हैं और अगर आपकी भी एप्लीकेशन प्रोसेस नहीं हुई है तो अगले तीन महीने के अंदर एक्सपेक्टेड है ये प्रोसेस हो जाएगी। अब बात करते हैं आज के, जैसे मैंने टॉपिक बताया कि कंप्यूटेशन ऑफ पेंशन के लिए कुछ F A Qs E P F O ने अपडेट किए हैं, उन एफ ए क्यूज़ के अंदर क्या जानकारी दी गई है इसको सरल भाषा में हम समझने की कोशिश करेंगे। सो कंप्यूटेशन ऑफ पेंशन के लिए सबसे पहले जो सवाल लोगों ने पूछा है वो ये पूछा है कि what will be the applicable formula for member pension calculation. भाई अब formula क्या है? अब बहुत बार मैंने अपने चैनल्स पे कवर किया है, मेरा हिंदी चैनल है ये और इंग्लिश चैनल है epm english के नाम से, अगर उसको भी आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो कर सकते हैं कि दो तरीके के फॉर्मूले हैं जिसके बारे में डिबेट चल रही है। पहला formula है जो कि पैरा 12 ऑफ ईपीएस 95 है, वहां पे लिखा हुआ है कि आपको प्रो रेटा बेस पे calculation होगी, जिसके ऊपर मैंने डिटेल में एक वीडियो भी बना रखा है, लिंक आपको ऊपर आई बटन पर मिल जाएगा कि आपके जो फर्स्ट सितंबर 2014 से पहले की सैलरी है उसके ऊपर एक calculation होगी और उसके बाद की जो सैलरी है उसके ऊपर एक calculation होगी और इनका प्रो रेटा करके किसी तरीके से EPFO आपको पेंशन देगा। पैरा 12 बात करता है सिंपल फॉर्मूले की, और जो एक सज्जन ने जो आरटीआई में पूछा था उन्होंने वहां पे पैरा 12 डाला भी था यहाँ पे कि calculation करने का ये तरीका है हमारा मेंबर पेंशन का। लेकिन साथ ही में वो ये भी कहते हैं कि ये जो है हमारे लास्ट 12 महीने की एवरेज है, लास्ट 7 महीने की एवरेज है, उसके हिसाब से कंप्यूटेशन होगी और आगे के आंसर्स उन्होंने उस तरीके से दिए हैं। यहाँ पे इन्होंने अपने आप को सेफ गार्ड कर लिया कि पैरा 12 ऑफ ईपीएस 95 एक्ट जो कहता है हम उसके अकॉर्डिंगली करेंगे और वहां पे हमारे पास एक सिंपल formula है, वो formula ये है कि monthly member pension equal to pensionable salary multiply by pensionable service divide by 70। और ये चीज़ भी मैंने अपने वीडियोस में कई बार बताई है, जो पेंशनेबल सर्विस है नंबर ऑफ ईयर्स नहीं आती है, नंबर ऑफ डेज आती है, यानी कि कितने दिन काम किया डिवाइड करते हैं 365 से और उसके हिसाब से कैलकुलेट करते हैं। खैर उसको जैसे मैंने कहा एक अलग वीडियो में कवर किया हुआ है। तो यहाँ पे सबसे पहला जो सवाल था formula क्या होगा, इन्होंने सीधा सीधा अपने ईपीएस 95 डॉक्यूमेंट का रेफरेंस दे दिया है। सेकंड क्वेश्चन आता है जो कि बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि how will member pensionable salary be calculated for members of EPS eligible for pension of higher wages who retired prior to 1st September 2014 and where date of commencement is also prior to 1st September 2014. अब ये केस क्या कहता है? ये केस कहता है उन लोगों के बारे में बात करते हैं जिनकी Retirement फर्स्ट सितंबर 2014 से पहले हो गई थी और इनकी पेंशन जो है वो भी फर्स्ट सितंबर 2014 से पहले स्टार्ट हो गई थी। देखिए दो चीज़ों का यहाँ पे जो है वर्णन किया जा रहा है और ये दोनों चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जितने भी केसेस हैं वो इन्हीं दो चीज़ों पर बनेंगे। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं Retirement भी हो गई है, यानी कि इनकी जो एज है 58 ईयर्स की वो फर्स्ट सितंबर 2014 से पहले आ गई है और इनकी पेंशन भी स्टार्ट हो गई है। उस केस में कहता है कि जो भी आपका calculation होगी वो calculation कैसे होगी, during average monthly pay drawn during contributive period of service in the span of 12 months preceding the date of exit. तो 12 महीने वाला जो formula है वो लगेगा, ऐसा इनका कहना है। यानी कि केस क्या है, अगेन आप फर्स्ट सितंबर 2014 से पहले रिटायर भी हो गए हैं और आपकी पेंशन भी स्टार्ट हो गई है, तो 12 महीने वाला formula लगेगा, ऐसा EPFO के FAQ डॉक्यूमेंट का कहना है।
इसी का एक और वेरिएंट लेके चलते हैं जहां पे ये कहते हैं कि रिटायर तो हुए फर्स्ट सितंबर 2014 से पहले, लेकिन Pension Start हो रही है फर्स्ट सितंबर 2014 के बाद में। अब ये बड़ा इंटरेस्टिंग एस्पेक्ट आता है। तो यहां पे कहते हैं कि जब आपकी Pension Start हो रही है, कमेंसमेंट ऑफ Pension, मतलब जब आपकी Pension जिस दिन से स्टार्ट हो रही है उसके ऊपर डिपेंड करेगा कि आपकी कितनी एवरेज लेनी है। और यहां पे कह रहे हैं क्योंकि आपकी जो Pension Start हो रही है वो हो रही है फर्स्ट सितंबर 2014 के बाद में, इसलिए लास्ट, लास्ट 60 महीने का जो अमाउंट है, लास्ट 60 महीने की जो आपकी सैलरी है उसको लिया जाएगा calculation करने के लिए कि आपकी Pension कितने बनने वाली है। अब यहाँ पे मुझे ऐसा लगता है मेरे पास ये थोड़ी सी क्लैरिटी आती है इस पर्टिकुलर क्वेश्चन से, क्योंकि हम बात कर रहे थे प्रो रेटा की, जब भी हम बात कर रहे थे तो प्रो रेटा की बात कर रहे थे कि फर्स्ट सितंबर 2014 के बाद में जो, जो सर्विस का पीरियड होगा उसका एक एवरेज लिया जाएगा और फर्स्ट सितंबर 2014 से पहले का जो पीरियड है उसका एक एवरेज लिया जाएगा और उससे calculation होगा। लेकिन ये वाला जो क्वेश्चन है ये शायद इसके बारे में क्लैरिटी देता है कि एक्चुअली में अगर आप फर्स्ट सितंबर 2014 के बाद में रिटायर होते हैं, let's say second सितंबर 2014 को भी आप जो है रिटायर होते हैं और आपकी, सॉरी, आप रिटायर फर्स्ट सितंबर 2014 से पहले हो गए, लेकिन Pension आपकी स्टार्ट हो रही है फर्स्ट सितंबर 2014 के बाद में, जैसे सेकंड सितंबर 2014 के बाद में आपकी Pension Start हो रही है, तो उस केस में लास्ट 60 महीने का आपका एवरेज लिया जाएगा और वो 60 महीने फर्स्ट सितंबर 2014 से पहले भी जा सकते हैं। तो यहां से हमें शायद ये क्लैरिटी मिलती है कि हो सकता है प्रो रेटा वाला formula ना लगे। ऐसा इस पर्टिकुलर ये क्वेश्चन नंबर 6 है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मेरे हिसाब से, इसको आप ध्यान से भी पढ़िएगा और यहां से हमारे पास ये क्लैरिटी काफी हद तक आ जाएगी कि शायद प्रो रेटा वाला formula ना लगे। थर्ड क्वेश्चन पे आते हैं जो कि बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। यहां पे कह रहे हैं कि who have retired after first September 2014, उनका केस क्या होगा जो लोग फर्स्ट सितंबर 2014 के बाद रिटायर हुए हैं। और यहां पे जो केस है इन्होंने बहुत ही, मैं कहूंगा, सोच समझ के केसेस बनाए हैं। केस दो आते हैं कि Retirement कहते किसे हैं। एक Retirement होती है कि कोई 58 एज की, 58 इयर्स की एज पे रिटायर हो गया, कोई 60 इयर्स की एज पे रिटायर हो गया है, और इस क्वेश्चन से हमें इस चीज़ का आंसर मिलता है। तो इन्होंने लिया है यहाँ पे कि कोई सज्जन है ए, जिन्होंने एस्टेब्लिशमेंट एक्स से Retirement, रिटायर हो रहे हैं एट एज ऑफ 60 ईयर्स, 60 साल की एज होती है Retirement की, तो इन्होंने कहा कि ये रिटायर हो रहे हैं फर्स्ट जनवरी 2015 को, ठीक है, तो हमारा फर्स्ट सितंबर 2014 के बाद में रिटायर हो रहे हैं। लेकिन इनकी जो एज 58 इयर्स की पहुंच रही है, ये तो इनकी फर्स्ट सितंबर 2014 से पहले पहुंच रही है, 2 साल पहले पहुंच रही है, यानी कि इनकी 1 जनवरी 2013 को पहुंच गई है। तो इन्होंने कहा Retirement इनकी जो सुपरएनुएशन है, जो ईपीएस का एक्ट कहता है, उसके हिसाब से 1 सितंबर 2014 से पहले हो गई है, राइट। तो इन्होंने कहा accordingly his pensionable salary shall be calculated based on the average monthly pay drawn during contributory period of service in the span of 12 months preceding the exit of. अब यहां पे क्या कहते हैं, देखिए ध्यान से सुनिएगा।
एक सितंबर 2014 से पहले ये सुपर एनुएशन पहुँच चुके हैं और उससे पहले अगर इन्होंने पैसा भी विड्रॉ कर लिया, पेंशन भी स्टार्ट कर ली एक सितंबर 2014 से पहले, तो हमारा ये बन जाता है क्वेश्चन नंबर फाइव जैसा। तो यहाँ पे दोनों चीज़ें एक सितंबर 2014 से पहले हो रही है, इसलिए 12 महीने का एवरेज लिया जाएगा। बड़ा क्लियर है। लेकिन अगर ये जो सज्जन है ये अपनी जो पेंशन है इसको एक सितंबर 2014 के बाद में पोस्टपोन कर देते हैं। अगेन ये क्या कह रहे हैं, B retired from establishment X, ये सज्जन बी की बात कर रहे हैं, और इनकी जो एज है 50 इयर्स की वो पहुंच गई एक जनवरी 2012 को, लेकिन इन्होंने अपनी पेंशन जो लेनी थी उसको इन्होंने पोस्टपोन कर दिया और ये कह रहे हैं कि एक सितंबर 2014 के बाद में मैं पेंशन लूंगा। इन्होंने दो साल के लिए यहाँ पे पोस्टपोन कर दिया, करीबन तीन साल के लिए मैं कहूंगा पोस्टपोन कर दिया। तो यहाँ पे क्या कहानी हुई, अब आपको मालूम है कि आप इसको अट्ठावन साल तक पोस्टपोन कर सकते हैं और उसके बाद दो साल का आपके पास एक्स्ट्रा पीरियड रहता है जो आप इसको पोस्टपोन कर सकते हैं, यानी कि टोटल साठ साल तक आप इसको, साठ साल की एज तक आप इसको पोस्टपोन कर सकते हैं। अब इन्होंने इनकी एज Retirement की जो बोले, Retirement अगेन हर एक का डिपेंड करता है, फिफ्टी ईयर्स पे रिटायर हो गए, लेकिन पेंशन इन्होंने स्टार्ट करी एक सितंबर 2014 के बाद में। तो यहाँ पे क्या केस आ रहा है, यहाँ पे केस आ रहा है साठ महीने की एवरेज का। बहुत ही सिंपल है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है कि आप रिटायर कब हो रहे हैं, फर्क इस चीज से पड़ रहा है कि आप पेंशन विड्रॉ करनी कब स्टार्ट कर रहे हैं। एक सितंबर 2014 से अगर पेंशन पहले स्टार्ट कर रहे हैं तो आपका 12 महीने का एवरेज लगेगा। एक सितंबर 2014 के बाद में अगर आप पेंशन लेना स्टार्ट कर रहे हैं तो 60 महीने का एवरेज लगेगा। लास्ट क्वेश्चन आता है, member will be retiring in future, अभी काम कर रहे हैं, फ्यूचर में कभी वो 2030 में लेट से कि वो रिटायर कर रहे हैं तो उनका formula क्या लगेगा। तो उन्होंने कहा उनका formula जो ईपीएस 1995 के प्रोविजंस उस टाइम पे चल रहे होंगे वो लगेंगे। फ्यूचर में चेंज हो सकता है, मैंने कहा हुआ है अपने वीडियोस के अंदर कि हमें पता नहीं फ्यूचर में क्या होगा, इसमें दोबारा बदलाव हो सकता है। तो जब ये रिटायर होंगे उस टाइम पे क्या प्रोविजन चल रहे हैं उसके हिसाब से इनकी calculation होगी पेंशन की। तो हमारे, मुझे ऐसा लगता है मेरा कॉन्फिडेंस अब इस चीज़ में थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ रहा है कि हो सकता है प्रोरेटा बेस पे calculation ना हो, हो सकता है बारह महीने और साठ महीने के बेस पे calculation हो, लेकिन अभी तक कोई भी ऐसे सज्जन है जो कि नहीं आए हैं जिन्होंने ये भेजा हो कि मेरा रिवाइज्ड पेंशन ये रही है और इसका formula ये है। अगर आपके पास आपका पीपीओ ऑर्डर आ गया है तो हमारी जनता के साथ Telegram Channel पे जरूर शेयर करें। लिंक आपको Telegram Channel का नीचे मिल जाएगा। एक फेक टेलीग्राम चल रहा है Every Paisa Matters के नाम से, उसको मत प्लीज़ ज्वाइन कीजिएगा। मेरे Telegram Channel का नाम है Every Paisa Matters कम्युनिटी। कोई चार्ज नहीं है, कुछ नहीं बेचा जाता वहाँ पे, वो सिर्फ आप लोगों के लिए कम्युनिटी बनाई है जहाँ पे हम फाइनेंस रिलेटेड सारी की सारी बातें करते हैं। अगर ये वीडियो से आपको कुछ भी हेल्प मिली हो तो लाइक करना ना भूलिएगा और अगर चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। जल्दी आएंगे एक और वीडियो लेके, तब तक के लिए बचाते रहे, कमाते रहे, because every paisa matters.